studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I am sure कि कल से लगातार आप देख रहे होंगे Election Commission ऑफ इंडिया ने अपने वेबसाइट पर जो इलेक्टोरल बॉन्ड का पूरा डेटा है उसको पब्लिश कर दिया है। और कई लोगों को ऐसा लगता है कि ये मामला शायद अब खत्म हो गया है, लेकिन मैं आपको बता दूं अभी भी बहुत सारे डाउट्स हैं। बेसिकली आपको याद होगा sbi को साफ-साफ निर्देश दे दिया गया था कि आपको 12 तारीख तक अब फाइनली जो पूरा डेटा है वो सबमिट कर देना है, और sbi ने ऐसा किया। और अब यहां पर Election Commission की बारी थी कि उसको पब्लिश किया जाए। देखो पब्लिश तो किया गया है, मैं आपको बता दूं यहां पर जो पूरा डेटा अगर आप देखोगे, मैं आपको आगे दिखाऊंगा सभी कुछ चार्ट के अंदर, उसमें आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा कि किस बिजनेस हाउसेस ने, कौन से बिजनेस ग्रुप ने कितने का यहां पर जो बॉन्ड है वो खरीदा था, यहां पर कौन से पर्सन ने कितना बॉन्ड खरीदा था। और यहां पर आपको यह भी पता चलेगा कि कौन से इलेक्टोरल पार्टी, मतलब कि जो पॉलिटिकल पार्टी है, चाहे BJP, Congress, उनको कितना रुपया आया। लेकिन क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार किस बिजनेस पर्सन का जो पूरा रुपया है वो कौन से पॉलिटिकल पार्टी के पास गया, इसको लेकर अभी भी काफी सारे प्रश्न हैं। लेकिन ये आप देख सकते हो election commission uploads electoral bonds data shared by SBI on its website. लेकिन इससे भी बड़ी चौंकाने वाली बात यह है, और कई लोगों को शायद शौक लग सकता है, वो ये है कि इस पूरे डेटा के अंदर ना तो आपको अडानी ग्रुप के बारे में और ना तो रिलायंस इंडस्ट्रीज के बारे में कहीं पर भी नाम देखने को मिलेगा। कई लोग I am sure कि एक्सपेक्ट कर रहे थे ऐसा कि यहां पर जो पूरा नाम है अडानी, अंबानी, जिन्होंने खरीदा होगा और वो पैसा पॉलिटिकल पार्टीज को दिया होगा, क्योंकि एक बहुत बड़ा मुद्दा बन रहा था, I am sure आप देख रहे होंगे, तो उसका नाम यहां पर नहीं है। तो वो सारी चीजें मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं हमारे GS Foundation बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। ये एक ऐसा बैच है जिसमें आपको कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाती है, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ आपको इसके अंदर मिलता है। आपको पर्सनल मेंटर भी अलॉट किया जाता है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली अभी हुआ क्या है। देखिए डेडलाइन दिया गया था Election Commission ऑफ इंडिया को सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि यहां पर जो electoral bonds का पूरा डेटा है वो आपको फिफ्टींथ मार्च शाम 5 बजे तक पब्लिश कर देना है। लेकिन एक्चुअल में Election Commission ने ये जो पूरा डेटा वो एक दिन पहले ही पब्लिश कर दिया। और साथ ही साथ ये पूरा डेटा किसके द्वारा दिया गया है, ये सब कुछ दिया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। I am sure आपको याद होगा 15 फरवरी ये एक ऐसी तारीख थी जब सुप्रीम कोर्ट ने electoral bonds को असंवैधानिक करार दे दिया था, अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया था और कहा था कि ये सही नहीं है। यहां पर अगर हमें चुनाव में ट्रांसपेरेंसी चाहिए तो कौन से बिजनेस हाउसेस कितना रुपए किस पॉलिटिकल पार्टी को देते हैं वो यहां पर पब्लिक को पता होना चाहिए। और इसलिए sbi से कहा गया कि आप सिक्स्थ ऑफ मार्च को पूरा डेटा Election Commission को दे दीजिए। लेकिन आपको याद होगा sbi ने साफ-साफ कह दिया था कि देखिए हमें पूरे डेटा को मैच करने के लिए अभी और दो तीन महीने लगेंगे, तो हमें एक्सटेंशन चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कह दिया अगेन इलेवेंथ ऑफ मार्च को कि हम वो आपको एक्सटेंशन नहीं दे सकते, आपको वो जो भी डेटा आपके पास है वो आप सबमिट कर दीजिए बारह मार्च तक। और sbi ने ऐसा ही किया और उसके बाद फाइनली कल ये जो डेटा है Election Commission ने पब्लिश कर दिया है। अब क्वेश्चन ये है कि electoral bonds data में क्या-क्या पब्लिश किया गया। बेसिकली अगर आप जाओगे Election Commission of India के वेबसाइट पर तो वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा डिस्क्लोजर ऑफ electoral bonds, और बेसिकली इसमें आपको दो सेट्स ऑफ डेटा देखने को मिलेंगे। ध्यान रखिएगा Election Commission ऑफ इंडिया ने कोई भी चेंजेस नहीं किया है डेटा के अंदर अपनी तरफ से। यहां पर sbi ने जिस तरह का जैसा डेटा था जो Election Commission को सौंपा था, सेम वही डेटा Election Commission ने यहां पर पब्लिश किया है। और आप देख सकते हो यहां पर पहला जो सेट है details of electoral bonds submitted by SBI part one and part two. तो बेसिकली क्या है ना, जो पहला पार्ट है उसके अंदर टोटल 337 पेजेस हैं, जिसके अंदर यह बताया गया है कि कौन से बिजनेस हाउसेज ने, कौन से पर्सन ने कितने का इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदा और किस डेट को खरीदा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। और जो दूसरा पार्ट है, सेकेंड पार्ट है, उसमें बताया गया है कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को, चाहे BJP, Congress, तृणमूल कांग्रेस, उनको कितना रुपए मिला, कौन से डेट को मिला। तो ये सारी चीजें आपको पार्ट टू के अंदर देखने को मिलती हैं, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पर एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहां पर सिर्फ थ्री डिनोमिनेशंस के जो डेटा है वही पब्लिश किए गए हैं। दैट इज, अगर किसी बिजनेस हाउस ने मान लो दस हजार रुपए का बॉन्ड खरीदा होगा और वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को दिया होगा, तो उसके बारे में हमें यहां पर डेटा नहीं पता चलेगा, क्योंकि Election Commission ने सिर्फ जो एक लाख रुपए वाले बॉन्ड्स थे, दस लाख रुपए वाले बॉन्ड्स थे और एक करोड़ वाले बॉन्ड्स थे, वही यहां पर पब्लिश किया है। एक तो ये वाला चीज हो गया। फिर साथ ही साथ यहां पर एक और इंटरेस्टिंग चीज है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। बेसिकली जो मैं आपको बोल रहा था ना कि पहले पार्ट में क्या है, पहले पार्ट में यह है कि यहां पर कौन से बिजनेस ने जो है, जैसे भारती एयरटेल, मैं आपको अमाउंट बताऊंगा आगे, अगर उन्होंने कोई परचेस किया है बॉन्ड, एक करोड़ का बॉन्ड परचेस किया है, तो भारती एयरटेल ने वो बॉन्ड परचेस करके किसको दिया, क्या वो कांग्रेस को दिया, क्या वो BJP को दिया, वो आपको पता नहीं चल पाएगा इसके अंदर, क्योंकि वो मैच यहां पर नहीं हो पा रहा है। यहां पर सिंपली हमें यह पता चल रहा है कि कौन से बिजनेस ने कितने का खरीदा और कौन से पॉलिटिकल पार्टी को कितना कमाई हुआ, बस ये इंडिविजुअल डेटा है, ध्यान रखिएगा। और कहीं ना कहीं इसी को लेकर sbi का कहना था कि हमें तीन महीने का वक्त चाहिए ताकि हम इन सारी चीजों को मैच कर सकें कि कौन सा डेटा किस पॉलिटिकल पार्टी के पास गया, कौन सा बॉन्ड किस पॉलिटिकल पार्टी के पास गया है।
और देखिए यही एक और बड़ा मुद्दा हो सकता है। मैं आपको कह रहा था ना कि कई लोग सोच रहे हैं कि शायद ये मुद्दा अभी सेटल हो गया है, लेकिन हो सकता है एंड मोस्ट प्रॉब्ली मैं जहां तक समझता हूं कि फिर से ये मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में जाएगा और सुप्रीम कोर्ट से कहा जाएगा कि देखिए आपने जो कहा था उसका पूरा डेटा, पूरा क्लियर पिक्चर sbi के द्वारा नहीं दिया गया, क्योंकि यहां पर उनको यह बताना था कि कौन सा बॉन्ड जो है परचेज किस पॉलिटिकल पार्टी ने रिडीम किया है। तो जब तक वो पता नहीं चल पाएगा कि हम कैसे कनेक्शन बैठा पाएंगे कि कौन सी बिजनेस हाउस किस पॉलिटिकल पार्टी को कितना पैसा दे रही है। तो और इसके लिए देखिए यहाँ पर एक आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। हर एक जो इलेक्टोरल बॉन्ड है ना, चाहे एक लाख रुपए का हो चाहे वो एक करोड़ का हो, उसमें आपको यूनिक मैचिंग कोड देखने को मिलेगा। तो मे भी हो सकता था शायद अगर सुप्रीम कोर्ट अगर कुछ और वक्त देता तो मे भी शायद sbi वो मैच करके यहां पर बता पाती, लेकिन अभी वो मैच नहीं है बेसिकली। खैर जो भी है, अब क्वेश्चन ये है कि कितने बॉन्ड्स को परचेज किया गया और कितने बॉन्ड्स को रिडीम किया गया। देखो sbi की तरफ से जो डेटा दिया गया मैं आपको बता दूं, यहां पर जो बॉन्ड परचेज किया गया it is from first April 2019 to fifteen February 2014, सबसे पहली बात। और इसमें ध्यान रखिएगा 2019 अप्रैल 2019 के पहले का डेटा नहीं है, और वो क्यों नहीं है वो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, क्योंकि ये इलेक्टोरल बॉन्ड तो 2018 से इंप्लीमेंट हो गया था, तो 2018 से लेकर अप्रैल 2019 तक का डेटा कहां है वो मैं आपको एंड में बताऊंगा। लेकिन अभी ये जो डेटा मैंने आपको बताने जा रहा हूं वो 2019 अप्रैल से लेकर फरवरी 2024 तक का है। इसमें यह बताया गया sbi के द्वारा कि total number of bonds redeemed during this period was 22,030 और टोटल बॉन्ड्स कितना परचेज हुआ था 22,217। अब ध्यान से समझिएगा, 22,217 बॉन्ड्स खरीदे गए। कौन खरीदेगा? ऑब्वियस सी बात है जो बिजनेस हाउस है, जो डोनेशन देना चाहते हैं, चाहे भारती एयरटेल है या फिर और भी कई सारे हैं। देखो यहाँ पर मैं नाम बेसिकली भूल जा रहा हूँ, परिमल पिरामल एंटरप्राइज हो गया, टोरेंट पावर हो गया, डीएलएफ हो गया, बहुत सारे बिजनेस हाउसेज हैं जिन्होंने बॉन्ड खरीदा। उनकी संख्या कितनी है बॉन्ड्स की? यह है 22,217। लेकिन रिडीम कितना किया गया? रिडीम किया गया सिर्फ 22,030, सिर्फ नहीं मतलब ऑलमोस्ट सारे कर लिए गए। लेकिन 187 बॉन्ड्स कहाँ है फिर? मैं आपको बता दूं कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो पूरा लाया गया था उसमें यह बोला गया था कि जो भी बॉन्ड खरीदता है बिजनेस हाउस, वो जब पॉलिटिकल पार्टी को देता है तो 15 दिन के अंदर उसको रिडीम कराना होता है। अगर वो 15 दिन के अंदर रिडीम नहीं कराते हैं तो वो जो पूरा पैसा है वो basically prime minister's national relief fund में चला जाएगा। तो क्या हुआ है कि जो एक सौ सत्तासी बॉन्ड्स रिडीम नहीं कराए गए तो वो पूरा का पूरा पैसा prime minister's national relief fund में चला गया। अब क्वेश्चन यह है कि यहां पर कौन कौन से कंपनी ने कितने का बॉन्ड्स परचेस किया और सबसे ज्यादा बॉन्ड किस कंपनी ने परचेस किया, वो हमारे लिए जानना जरूरी है। वैसे आप देख सकते हो यहां पर बहुत से कंपनीज हैं, ग्रासिम इंडस्ट्रीज हो गई, मेघा इंजीनियरिंग हो गई, Piramal enterprise, Torrent power, Bharti Airtel, DLF commercial developers, आपको पता है गुड़गांव में काफी बड़ा कारोबार है, वेदांता लिमिटेड, अपोलो टायर्स हो गए, लक्ष्मी मित्तल, एडलवाइज, पीवीआर, केवेंटर, इस तरह के बहुत सारे कंपनीज हैं जिन्होंने, बहुत सारे कंपनीज हैं, मैं आपको अलग से नहीं बता सकता। इनफैक्ट ये आप देख सकते हो, ये रॉ डेटा है, ये जो आप देख रहे हो ना, ये रॉ डेटा है। ये कंपनी का नाम है एबीसी इंडिया लिमिटेड। जैसे कि इसने 12 अप्रैल 2019 को एक लाख रुपए का बॉन्ड खरीदा, वैसे ही उन्होंने 12 ही अप्रैल को, मतलब ये सारे 12 अप्रैल इस तरह से आगे आगे चलते अप्रैल, फिर मई, जून, जुलाई 2019, 20, 21, 22, इस तरह से ये पूरा डेटा पब्लिश किया गया है। और फिर यहाँ पर दूसरी कंपनी है, फिर एसएल माइनिंग एंड, इन्होंने भी एक लाख रुपए का मान लो ये परचेज किया, किसी ने एक करोड़ का परचेज किया, किसी ने दस लाख का परचेज किया। तो एक सिंगल सिंगल बॉन्ड का सारा डेटा यहाँ पर दिया गया है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि कौन से कंपनी ने सबसे ज्यादा बॉन्ड खरीदे हैं, कितने वैल्यू के खरीदे हैं। तो सबसे ज्यादा वैल्यू के बॉन्ड्स एक्चुअली ये जो कंपनी आप देख रहे हो ये है future gaming and hotel services. और मैं आपको बता दूं इसको लेकर ईडी ने काफी कुछ कार्रवाई भी की थी, मतलब कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के द्वारा यहां पर जो प्रोब है, जांच है, वो भी यहां पर किया गया था। अभी एग्जैक्टली उसका रिजल्ट सामने नहीं आया, लेकिन अगेन सबसे ज्यादा इन्होंने तेरह सौ अड़सठ करोड़ के जो बॉन्ड्स हैं उन्होंने खरीदे हैं और यहां पर पॉलिटिकल पार्टीज को दिए हैं। अब किस पॉलिटिकल पार्टी को दिए हैं वो हम नहीं बता सकते क्योंकि उसका डेटा यहां पर नहीं है। क्योंकि यहां पर अगर आप देखोगे जो रॉ डेटा पब्लिश किया गया इसमें आप देखोगे तो सिर्फ तीन चीजें हैं, एक तो डेट ऑफ परचेस, कंपनी का नाम और डिनोमिनेशन वो कितना है, तो वही चीज आपको देखने को मिलेगा। फिर दूसरे नंबर पर है मेगा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, इन्होंने नौ सौ छियासठ करोड़ का बॉन्ड्स खरीदा। और मैं आपको बता दूं ये जो मेगा इंजीनियरिंग है, ये जो कंपनी है ये हैदराबाद बेस्ड कंपनी है और बताया जाता है कि इनको बहुत सारे लार्ज इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स दिए गए थे, तो इन्होंने 966 करोड़ के बॉन्ड डेटा खरीदे थे। फिर इसके अलावा यहाँ पर वेदांता आप देख सकते हो, अनिल अग्रवाल की जो कंपनी है वेदांता, इन्होंने भी चार सौ करोड़ के बॉन्ड जो है वो खरीदे हैं। भारती ग्रुप हो गई जो सुनील मित्तल की कंपनी है ना भारती एयरटेल, तो 247 करोड़ के बॉन्ड्स इन्होंने खरीदे और किसी किसी पॉलिटिकल पार्टीज को ये दिए हैं। तो यहां तक तो चलो समझ में आ गया। देखो अगेन यहां पर लक्ष्मी निवास मित्तल भी आप देख सकते हो जो स्टील का कारोबार है, इन्होंने भी 35 करोड़ का बॉन्ड खरीदा है इंडिविजुअल कैपेसिटी पे। तो इसमें कंपनीज के भी नाम है और कई जो इंडिविजुअल हैं उनके भी नाम है, ठीक है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि अडानी और रिलायंस क्या इसमें नाम है? नहीं है। इसमें पूरे डेटा में ना तो कहीं पर अडानी ग्रुप का आपको नाम मिलेगा कि उन्होंने कोई बॉन्ड खरीदा हो और ना ही रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम मिलेगा। और जैसे मैं स्टार्टिंग में कह रहा था कि ये एक बहुत बड़ा शौक लग सकता है बहुत से लोगों को, क्योंकि ज्यादातर लोगों का यही मानना था। और कहीं ना कहीं जब ये बॉन्ड, ये जो डेटा पब्लिश हुआ ना, सबसे पहले लोग I am sure कि यही नाम ढूंढने गए होंगे कि आखिरकार उसमें अडानी ने कितना खरीदा, रिलायंस ने खरीद कितना खरीदा है। लेकिन आई एम श्योर कि आपको भी एक बड़ा शौक लगेगा कि यहाँ पर कोई भी नाम नहीं है इनका। अब इसको लेकर क्या है क्या नहीं, आप अपनी राय दे सकते हैं कमेंट्स में। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि कौन से पार्टी ने सबसे ज्यादा पैसा लिया है, मतलब किस पार्टी को सबसे ज्यादा चंदा दिया गया है इसके अंदर। मैं आपको बता दूं जितने भी बॉन्ड्स खरीदे गए इन कंपनीज के दौरान उसका लगभग 50% के आसपास, एग्जैक्ट आप देख सकते हो 47.46% अकेले ये पूरा पैसा भारतीय जनता पार्टी के पास गया, BJP के पास गया। कितना?
साठ करोड़ के आसपास, मतलब लगभग तेरह हजार, बारह तेरह हजार के जो बॉन्ड्स खरीदे गए थे उसका 6000 करोड़ अकेले भारतीय जनता पार्टी के पास गया है। फिर दूसरे नंबर पर है तृणमूल कांग्रेस, जो ममता बनर्जी की पार्टी है, उनके पास 1600 करोड़ के आसपास गया है। ऑल इंडिया कांग्रेस, जो कांग्रेस पार्टी है राहुल गांधी जी की, उनके पास 1400 करोड़ गया है। फिर चौथे नंबर पर है बीआरएस, तेलंगाना के अंदर आपको पता है भा, भारत राष्ट्र समिति, पहले टीआरएस हुआ करती थी, तो इनके पास भी करीब 1200 करोड़ के आसपास गया है। बीजू जनता दल उड़ीसा के अंदर नवीन पटनायक जी की जो पार्टी है उनके पास 775 करोड़ गया है। फिर बाकी भी आप देख सकते हो, तमिलनाडु के अंदर डीएमके हो गई, आंध्र प्रदेश के अंदर वाईएसआर, उनके पास कितना गया है। फिर इसके अलावा भी ये सारे डिटेल्स मैंने यहां पर दे दिए हैं कि किस पार्टी को एक तरह से कितना जो चंदा है वो यहां पर मिला है, ठीक है। अब इसमें एक और इंटरेस्टिंग चीज है, वो ये है कि जितने भी चंदा दिए गए हैं वो बेसिकली पॉलिटिकल पार्टीज के नाम पर दिए गए हैं। मतलब किसी ने मान लो एक करोड़ का बॉन्ड खरीदा, तो अगर वो BJP को देना चाह रहा है तो वो BJP के नाम पर गया है, भारतीय जनता पार्टी के नाम पर। लेकिन दो ऐसी पार्टीज हैं वो उनके पार्टी के नाम पर नहीं बल्कि उनके प्रेसिडेंट के नाम पर गया है। जैसे कांग्रेस जो पार्टी है वो ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी, मतलब कांग्रेस पार्टी के नाम पर नहीं गया ऑल इंडिया कांग्रेस नाम से, वो गया है basically president all India Congress, मतलब जो प्रेसिडेंट होगा कांग्रेस पार्टी का, जैसे पहले राहुल गांधी जी थे और अभी मल्लिकार्जुन खड़गे जी हैं, आपको पता है, तो उनके नाम पर गया है। और वैसे ही उत्तर प्रदेश के अंदर जो अखिलेश यादव की पार्टी है समाजवादी पार्टी, उनके अध्यक्ष, ठीक है, जो अध्यक्ष हैं उनके नाम पर गया है। तो यही सिर्फ दो पार्टीज हैं, वो उन पार्टी के नाम पर नहीं बल्कि जो प्रेसिडेंट है उन पार्टी के, उनके नाम पर है। खैर ये पूरा तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, लेकिन एक और चीज मैं आपको बता दूं, जो मैं आपको बोल रहा था ना बीच में कि 2019 से ही ये डेटा है, अप्रैल 2019 से, तो उसके पहले वाला डेटा क्या हुआ? एक्चुअली वो उसके पहले वाला जो डेटा था वो सील्ड कवर करके सुप्रीम कोर्ट के अंदर ऑलरेडी जमा किया हुआ है Election Commission ने, ठीक है। और Election Commission ने गुहार की है सुप्रीम कोर्ट से, आप देख सकते हो poll body seeks modification of electoral bonds order supreme court hearing. मतलब आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट की हियरिंग है और इसमें Election Commission ये कह रहा है सुप्रीम कोर्ट को कि देखिए हमने आपको जो सील कवर करके दिया था जो डेटा 2019 से पहले का, वो आप हमें दे दीजिए ताकि हम पब्लिश कर सकें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा है ना कि जितना भी डेटा है वो सब कुछ पब्लिश कर दो। तो यहाँ पर एक्चुअली Election Commission का ये कहना है कि हमने उसकी कोई फोटो कॉपी वगैरह नहीं ली है, क्योंकि हम उसको एकदम सिक्योर रखना चाहते थे और वो पूरा डेटा आपके पास है, तो आप हमें वो रिटर्न करिए ताकि हम उसको पब्लिश कर सकें। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों। आई होप कि मतलब मैंने कोशिश किया है कि कुछ भी ना छूटे, जो भी मैं आपको बता सकूं वो सब कुछ बता दिया। अब आपका क्या सोचना है इसको लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, देखो क्या बता सकते हो इनमें से कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है भारत के अंदर जो सबसे बड़ा डेट मार्केट इन्वेस्टर है। डेट आपको पता है ना, जब आप बॉन्ड वगैरह में निवेश करते हैं, जैसे गवर्नमेंट के बॉन्ड्स होते हैं, अलग अलग कंपनीज के बॉन्ड होते हैं, तो वो डेट मार्केट होता है। तो कौन से ऑर्गेनाइजेशन सबसे बड़ा निवेशक है डेट मार्केट में? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।